नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Truck Talks के इस नए एपिसोड में। मैं हूं Ajinkya और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स की एस गोल्ड में आने वाले सभी वेरिएंट्स के बारे में। अभी कुछ दिन पहले टाटा मोटर्स की एस गोल्ड ने अपना 17 साल का अनोखा सफर तय किया है। हाल ही में कंपनी ने इसका इलेक्ट्रिक वेरिएंट भी लॉन्च कर दिया है, जिसकी DETAILED VIDEO आपने हमारे चैनल पर जरूर देखी होगी। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मेन मकसद यही है कि ग्राहकों को अपनी एप्लीकेशन, इस्तेमाल और ट्रांसपोर्ट नीड्स के हिसाब से परफेक्ट वेरिएंट चुनने में आसानी हो। जैसे कि आपको पता है कि टाटा मोटर्स की B S six compliant Ace Gold series में डीजल, पेट्रोल और सीएनजी ऐसे तीन फ्यूल ऑप्शंस के वेरिएंट्स दिए गए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन सभी वेरिएंट्स के बारे में डिटेल में आपको बताएंगे, इनके प्राइस, माइलेज, एप्लीकेशंस और फीचर्स के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दोस्तों। सन 2006 में लॉन्च की गई टाटा मोटर्स की एस अब 17 साल की हो गई है और दोस्तों इस गाड़ी ने अपने इस 17 साल के सफर में 24 लाख से भी ज्यादा ग्राहकों के बिजनेस को तरक्की की सीढ़ियों तक पहुंचाया है। इस गाड़ी को एससीवी यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स के सेगमेंट की नंबर वन कमर्शियल व्हीकल भी कहा जाता है। B S six compliant series में इस गाड़ी के सात मुख्य वेरिएंट्स आते हैं। वो है Ace Gold petrol C X, Ace Gold petrol, Ace Gold C N G, Ace Gold C N G plus, Ace Gold diesel, Ace Gold diesel plus और एस एच टी प्लस। आइए एक एक वेरिएंट के बारे में डिटेल में जानकारी लेते हैं। दोस्तों, पहला वेरिएंट है Ace Gold petrol C X. Pricing की बात करें तो इसकी एक शोरूम प्राइस चार लाख आठ हजार रुपए से लेकर चार लाख उन्नीस हजार रुपए के बीच में स्थित है। इसमें टू सिलेंडर्स इनलाइन छह सौ चौरानवे सीसी का multi point fuel injection petrol B S six engine लगाया गया है, जो इसे 25 एचपी की ताकत और तिरपन न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। इस गाड़ी की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता है उनतीस टके की। 26 लीटर के फ्यूल टैंक के साथ इस गाड़ी में 7 फीट 2 इंच लंबा और 4 फीट 9 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे मिल जाता है। इसमें आगे वाले एक्सल पर पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन और पीछे वाले एक्सल पर semi elliptical leaf spring type suspension दिया गया है। आसान भाषा में आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर पट्टे कमानी का मजबूत सस्पेंशन दिया गया है। गाड़ी में 145 आर ट्वेल्व यानी कि 12 इंच के 8 प्लाई रेटिंग के टायर्स मिल जाते हैं। एस गोल्ड पेट्रोल सीएक्स में cabin with load body, flat bed और कैबिन चेसिस के बॉडी ऑप्शंस अवेलेबल है ताकि ग्राहक अपने एप्लीकेशन के हिसाब से चुन सके। माइलेज की बात करें तो इस गाड़ी से आप लगभग 20 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, चार लाख आठ हजार रुपए की एक शोरूम कीमत के साथ टाटा मोटर्स की एस गोल्ड सीरीज में सबसे चीपेस्ट ऑल्टरनेटिव यही गाड़ी है। आइए बढ़ते हैं अगले वेरिएंट की ओर। दूसरा वेरिएंट है एस गोल्ड पेट्रोल। बात करें इसके प्राइसिंग की तो इसकी एक शोरूम प्राइस चार लाख सत्तर हजार रुपए से शुरू हो जाती है। सात फीट दो इंच लंबे और चार फीट नौ इंच चौड़े लोडिंग ट्रे के साथ यानी कि डाले के साथ इस गाड़ी का रेटेड पेलोड कैपेसिटी है 750 केजी यानी कि साढ़े सात क्विंटल्स का। इसमें छह सौ चौरानवे सीसी का two cylinder inline multi point fuel injection technology वाला पेट्रोल बीएस सिक्स इंजन लगाया गया है, जो इसे 30 एचपी की ताकत और 55 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है।
30 प्रतिशत यानी कि 30 परसेंट की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता के साथ। इस गाड़ी में 26 लीटर का पेट्रोल फ्यूल टैंक मिल जाता है। आगे और पीछे पट्टे कमानी वाला सस्पेंशन मिल जाता है। आगे वाले एक्सेल पर है पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन और पीछे वाले एक्सेल पर है semi elliptical leaf spring type suspension. Tyre size की बात करें तो इसमें आठ प्लाई रेटिंग के 145 R12 यानी कि 12 इंच के टायर्स मिल जाते हैं। माइलेज की बात करें तो लगभग 20 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज आप इस गाड़ी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसमें cabin with load body, high deck और कैबिन चेसिस के बॉडी पर भी उपलब्ध है ताकि ग्राहक अपने एप्लीकेशन के हिसाब से चुन सके। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट वेरिएंट की ओर। थर्ड वेरिएंट है Tata Ace Gold CNG. Ace Gold CNG इस वेरिएंट की एक शोरूम प्राइस पांच लाख इक्यानवे हजार रुपए से शुरू हो जाती है। इसमें छह सौ चौरानवे सीसी का टू सिलेंडर्स इनलाइन एमपीजीआई यानी कि multi point gas injection technology वाला सीएनजी इंजन लगाया गया है। बहुत लोगों को डाउट होता है कि इस गाड़ी में पेट्रोल डाल के चला सकते हैं क्या, तो उसका जवाब है नहीं। ये एक प्योर सीएनजी गाड़ी है जो सिर्फ सीएनजी गैस पर ही चलेगी। इसका फायदा यह है कि ये डायरेक्टली सीएनजी पर इग्निशन होकर स्टार्ट हो जाती है। बायोफ्यूल गाड़ियों में हमेशा गाड़ी पेट्रोल पर स्टार्ट होती है, बाद में सीएनजी में कन्वर्ट होकर चलती है, जिसमें आपका मेंटेनेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। और दोस्तों एस गोल्ड सीएनजी सीएनजी गाड़ी होने के बावजूद इसकी पावर और पिकअप काफी बढ़िया है। इसका इंजन इसे 26 एचपी की ताकत और 50 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है, जिससे 29% की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता मिल जाती है। इसका लोडिंग ट्रे भी बाकी अन्य एस गोल्ड से ज्यादा बड़ा है, यानी कि 8 फीट 2 इंच लंबा और 4 फीट 9 इंच चौड़ा, जिसमें 640 किलो यानी कि लगभग साढ़े छह क्विंटल की पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है। आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर मजबूत पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन मिल जाता है, जिसमें आगे वाले एक्सल पर है पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन और पीछे वाले एक्सल पर है semi elliptical leaf spring type suspension. गाड़ी में 8 प्लाई रेटिंग के 12 इंच के टायर्स मिल जाते हैं। दोस्तों इसके फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो इसमें 70 लीटर के वाटर कैपेसिटी का यानी कि 12 केजी के सीएनजी टैंक्स मिल जाते हैं। हमारी भाषा में इसमें दो बाटले आते हैं, यानी कि 6-6 किलो के दो टैंक्स इसमें आपको मिल जाएंगे। माइलेज की बात करें तो इससे आप लगभग 20 से 22 किलोमीटर प्रति किलो का एवरेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि 12 केजी के फुल गैस टैंक में आप लगभग 250 किलोमीटर तक की रेंज प्राप्त कर सकते हैं। यूएसपीस की बात करें तो दोस्तों अगर आप मेट्रो सिटीज में रहते हैं जहां पर सीएनजी की अवेलेबिलिटी काफी ज्यादा है तो आप इस गाड़ी को जरूर चुन सकते हैं। चौथा वेरिएंट है एस गोल्ड cng plus. काफी लोगों के मन में डाउट है कि एस गोल्ड सीएनजी और सीएनजी प्लस में क्या अंतर है, तो दोस्तों आसान भाषा में आपको बता देता हूं। एस गोल्ड सीएनजी में 12 केजी का गैस कैपेसिटी मिल जाता है, जिसमें 6 केजी के दो सिलेंडर्स मिल जाते हैं। वहीं पर एस गोल्ड cng plus में 18 केजी की गैस कैपेसिटी मिल जाती है, जिसमें 6 केजी के तीन गैस सिलेंडर्स आते हैं। यही इन दोनों गाड़ियों का मेन डिफरेंस है दोस्तों। यानी कि जिन ग्राहकों पर लॉन्ग रूट या फिर ज्यादा ट्रिप्स मारनी है तो वो सीएनजी प्लस गाड़ी चुन सकते हैं।
Ace gold CNG plus इस वेरिएंट की एक शोरूम प्राइस छह लाख पैंतीस हजार रुपए से शुरू हो जाती है। इस गाड़ी में छह सौ चौरानवे सीसी का two cylinder inline multi point gas injection CNG BS six engine लगाया गया है, जो इसे 26 एचपी की पावर और इक्यावन न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है 28% की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता के साथ। आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर मजबूत पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन मिल जाता है। इसका ट्रे साइज है 8 फीट 2 इंच लंबा और 4 फीट 9 इंच चौड़ा कैबिन लोड बॉडी, जिसमें आपको 640 केजी का यानी कि साढ़े छह क्विंटल का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है। फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें 105 लीटर के वाटर कैपेसिटी का यानी कि 18 किलो का सीएनजी गैस कैपेसिटी मिल जाता है, जिसमें 6 केजी के यानी कि 6 किलो के तीन सिलेंडर्स आपको मिल जाएंगे। माइलेज एवरेज की बात करें तो लगभग 20 से 22 किलोमीटर प्रति किलो का एवरेज आप इस गाड़ी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि सीएनजी के फुल टैंक पर यह गाड़ी आपको साढ़े तीन सौ से 380 किलोमीटर तक की रेंज प्रदान करेगी। आइए बढ़ते हैं अगले वेरिएंट की ओर। दोस्तों छठवां और सातवां वेरिएंट बिल्कुल सेम है, इसीलिए हम इन दोनों को एक साथ कवर करेंगे। यह है एस गोल्ड सीरीज का सबसे मशहूर और पॉपुलर वेरिएंट, जिसका नाम है एस गोल्ड डीजल और Ace Gold diesel plus. Pricing की बात करें तो लगभग पांच लाख इक्यासी हजार रुपए से इस गाड़ी की एक शोरूम प्राइस शुरू हो जाती है। इसमें 700 सीसी का direct injection two cylinder inline diesel BS six engine लगाया गया है, जो इसे 20 एचपी की ताकत और 45 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है, सैंतालीस दशमलव पांच परसेंट की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता के साथ। इसका 7 फीट 2 इंच लंबा और 4 फीट 9 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे इसे 750 केजी यानी कि साढ़े सात क्विंटल की पेलोड कैपेसिटी प्रदान करता है। गाड़ी में 145 आर ट्वेल्व आठ प्लाई रेटिंग के 12 इंच के टायर्स दिए गए हैं और आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर मजबूत पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन दिया गया है, जिसमें आगे वाले एक्सल पर आपको पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग्स और पीछे वाले एक्सल पर सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग्स मिल जाएंगे। डीजल प्लस में आपको 30 लीटर का डीजल फ्यूल टैंक और साढ़े दस लीटर का डेफ यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड का टैंक दिया गया है। माइलेज एवरेज की बात करें तो लगभग 22 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज आप इस गाड़ी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों टाटा मोटर्स की तरफ से Tata Ace Gold diesel plus पर आपको तीन साल या पचहत्तर हजार किलोमीटर की फ्रीडम एनुअल मेंटेनेंस कॉस्ट, उसी के साथ साथ अप टाइम गारंटी इत्यादि कई सारे वैल्यू एडेड सर्विसेज दिए हैं। अगर आपको इनके बारे में जानना है तो आप हमारा डीजल प्लस पर बना हुआ एक DETAILED VIDEO जरूर देखिएगा। आठवां वेरिएंट है टाटा मोटर्स की एस एच टी प्लस। दोस्तों इस वेरिएंट को हाल ही में एस लाइनअप में ऐड किया गया है। इस गाड़ी का रेटेड पेलोड कैपेसिटी है 900 केजीज का। इसमें अधिक शक्तिशाली टू सिलेंडर्स इनलाइन 800 सीसी का common rail direct injection diesel BS six engine लगाया गया है, जो इस गाड़ी को 35 एचपी की ताकत और पिचासी न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है, 36% की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता के साथ। इसमें आपको एस गोल्ड से बड़ा यानी कि 8 फीट 2 इंच लंबा और 4 फीट 9 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे यानी कि डाला मिल जाता है, जो इसे 900 किलो की यानी कि 9 क्विंटल की रेटेड पेलोड कैपेसिटी प्रदान करता है। इसके आगे वाले एक्सल पर आपको parabolic leaf spring type suspension और पीछे वाले एक्सल पर semi elliptical leaf spring type suspension दिया गया है, यानी कि आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर आपको मजबूत पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन दिया गया है, जो आपको लोडिंग में बिल्कुल निराश नहीं करेगा। 155 आर थर्टीन आठ प्लाई रेटिंग के, यानी कि 13 इंच के बड़े टायर्स आपको इस वेरिएंट में दिए गए हैं। काफी लोग पूछते हैं कि एस गोल्ड और एस एच टी प्लस में क्या डिफरेंस है। दोस्तों, इंजन का मेन डिफरेंस तो है ही, साथ ही में इसमें आपको बड़ा लोडिंग ट्रे भी मिल जाता है और इसमें आपको कैबिन भी काफी अलग दिया गया है, यानी कि एस गोल्ड में आपको गोल गोल हेडलाइट्स मिल जाते हैं और इस गाड़ी में आपको क्लियर लेंस हेडलैम्प्स दिए गए हैं। अंदर का डैशबोर्ड भी चेंज किया गया है, जिसमें centred mounted digital instrument cluster, उसी के साथ साथ अधिक कंफर्टेबल स्टीयरिंग इत्यादि फीचर्स भी मिल जाते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो एस एच टी प्लस की मुंबई में एक शोरूम प्राइस छह लाख पैंतीस हजार रुपए से शुरू हो जाती है। आइए बढ़ते हैं आखिरी वेरिएंट की ओर। दोस्तों, आखिरी वेरिएंट जो हाल ही में यानी कि 3-4 दिन पहले ही एस लाइनअप में इंट्रोड्यूस किया गया है वो है टाटा मोटर्स की ace ev यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल। इस गाड़ी का हमने एक काफी detail walk around review video बनाकर हमारे चैनल पर डाला है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगी। इस गाड़ी की फुल चार्जिंग पर रेंज है एक सौ चौवन किलोमीटर की और इसे फास्ट चार्ज करने में 105 मिनट्स लगते हैं और रेगुलर चार्जिंग में 6 से 7 घंटे लग जाते हैं। इसमें लिथियम आयन आयन फॉस्फेट यानी कि एल एफ पी बैटरी का इस्तेमाल किया गया है, जो कि I P sixty seven water proofing के साथ आती है और इसे ड्राइव करता है इसका एसी इंडक्शन मोटर, जो इसे 36 एच पी की ताकत और 130 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। इस गाड़ी का रेटेड पेलोड कैपेसिटी है 600 किलो का। और दोस्तों, अभी तक इसका एग्जैक्ट प्राइसिंग कंपनी ने बताया नहीं है और फिलहाल ये गाड़ी रिटेल सेल्स के लिए भी अवेलेबल नहीं है। भारत के बड़े ई कॉमर्स और ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स प्रोवाइडर्स को पहले इस गाड़ी की डिलीवरीज दी जाएंगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा डिटेल वॉक अराउंड वीडियो जरूर देखना, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दोस्तों, टाटा मोटर्स की एस गोल्ड सीरीज की पूरी रेंज के कॉमन फीचर्स की बात करें तो इन सभी गाड़ियों में आपको एक नया कंप्लीटली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जिसके फॉन्ट्स काफी वाइब्रेंट है और इसे पढ़ने में भी काफी आसानी होती है, यानी कि हर उम्र का ड्राइवर इसे आसानी से पढ़ सकता है। साथ ही में इन गाड़ियों में यूएसबी फोन चार्जिंग पोर्ट्स, उसी के साथ साथ जीएसए यानी कि गियर शिफ्ट एडवाइजर, इसके पेट्रोल वेरिएंट में आपको अधिक माइलेज के लिए इको स्विच भी दिया गया है। साथ ही में आपको इन गाड़ियों में टाटा मोटर्स की heavy duty chassis, drive line, मजबूत सस्पेंशन और बढ़िया पेलोड भी मिल जाता है। डीजल, पेट्रोल और सीएनजी फ्यूल ऑप्शंस के साथ मिलने वाली टाटा मोटर्स की एस गोल्ड काफी वर्सेटाइल गाड़ी है, यानी कि इसे आप बहुत सारे शहरी एप्लीकेशंस जैसे कि market load, FMCG, e commerce, glass, furniture, water distribution, LPG cylinders distribution, medicine distribution, milk distribution, mandap decorators, event management, milk van, egg van, plant nursery, marble, building material, grocery distribution, food grains, municipal use, mini tipper, garbage disposal, Fruits and vegetables, scrap management, garbage management, bakery, hotel, food truck इत्यादि कई सारे एप्लीकेशंस में इस गाड़ी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो देख के काफी सारा इन्फॉर्मेशन मिला होगा। काफी दिन से ये रिक्वेस्ट थी कि एस गोल्ड की पूरी सीरीज के ऊपर वीडियो बनाइए, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए। ये वीडियो एक काफी इंपॉर्टेंट गाइड साबित हो सकती है। अगर आप ट्रांसपोर्ट बिजनेस में हो या फिर ट्रांसपोर्ट बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो या फिर आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री में कदम रखना चाहता है तो आप उन तक ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको आपके एप्लीकेशन और ट्रांसपोर्ट नीड्स के हिसाब से परफेक्ट गाड़ी चुनने में बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं होगी। और दोस्तों अगर आप मुंबई, Thane और NAVI MUMBAI के इलाके से इस वीडियो को देख रहे हो तो नीचे आ रहे नंबर पर संपर्क करके आप इन सभी गाड़ियों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs, Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।